अनंत अनंत अपकारी ट्रेलोग के नाथ शासिन के महाप्राण स्रम्ल भगवन माद्री स्वामी के विश्मिन करते हुए आचारे भगवने बामारत्य गृत्य पे च्रोणों में बंदना बंचासिन निपाल हम गवर वाचनचार अपाध्य प्रवर डॉक्टर स्री विशाल मुंजी मारत्य साथ के च्रोणों में कोटिक्स बंदन करने के पास्चार अदेने मुनिराज प्रिवेश रोता जन चत्रमास के अंतरगर अब सब लोग जिन्वानी सर्वन कर रहे हैं इसे स्रिंखला को तोड़ा चाह के बढ़ाया रहे हैं उससे पुरुब हम सब लोग रल मिल करके गाएंगे भगवन तेरी आराधना मेरी जिन्दगी की शान ओ मुझे के यही वरदान दो मुझे के यही मेरी आत्मा बलवान ओ भगवन तेरे आराधना बगवन मुझे सुख की कोई परवा नहीं दुख में भी निकले आनहीं मुझे सुख की कोई परवा है दुख में भी निकले आनहीं बस एक तेरा ध्यान ओ बस एक तेरा ध्यान ओ ओ ठोठों पे तेरा नाम ओ भगवन तेरे आराधना पथ में हजारों भी गनभी आए डिगाने जो अगर चाहे सामने शैतान हो मेरे प्राण भी कुल्बान ओ भगवन तेरे आराधना भगवन तेरे आराधना हमारा जीवन जिस तरह आगे बढ़ता है और उस बढ़ते हुए जीवन में सुख और दुख दोनों हमरे साथ होते हैं किसी का भी ऐसा जीवन नहीं जिनके जीवन में सरफ सुख ही सुख हो और कोई ऐसा भी नहीं जिसके जीवन में मात्र दुख ही हो दुख और सुख दोनों एक सिक्के के दो पहलों के तरह हमरे जीवन में आते हैं सुख आता है तो भी हमें स्वयम अकेले को उसको भोगना है तो दुख आता है तो भी उस दुख को बाटने वाला इस जीवन में कोई दूसरा साथी हो नहीं सकता एक भ्रम जरूर हम लोग पाल लेते हैं दुख को बाटा जा सकता है जिसको हम ये सोचते हैं कि हम दुख बाट रहे हैं वो दुख बाटना नहीं दुख फैलाना होता है एक से दुसरे में दुसरे से तीसरे में उस दुख को हमने फैलाया जरूर है प्रंतु दुख को हमने बाटा नहीं जो हमरे जीवन में दुखाता है उसको तो हमें स्वयम अकले ही भोगना होता है चाहे प्रसन्न होकर के भोग लिया जाए या फिर परिशान होकर के भोगा जाए भोगना तो स्वयम को पड़ेगा क्योंकि वो कर्म हमरे स्वयम अपने दुआरा किये हुए कर्म होते है कभी-कभी हमें ऐसा मैसूस होता है कि मैंने बहुत कुछ किया है दुनिया के लिए मैं अपने परिवार के लिए बहुत कुछ करता हूँ परंतो उसके प्रतिफल में मुझे कुछ मिलता नहीं ऐसा हमें भर्म हो जाता है अगर हमारे करने से अच्छा होता तो शायद सारे संशार को हम अच्छा बना देते और अच्छा बना देते ये कहना तो आसाने परंतो हमारे मन में ऐसे भाव आते ही कहा है हम तो सिरब अपने तक सिमित रहते हैं स्वयम पर या स्वयम के आसपास में रहने वाले जो सयोगी साथी है उन तक ही सिमित रहते हैं सरवे भवन्त सुखिन संसार के सब प्राणियों को सुख प्राप्त हो ऐसा तो भाव कम ही लोगों के मन में आता फिर भी कुछ ऐसे पुन्यात्मा दर्मात्मा पुरुष संचार में अवतार लेते हैं उनके मन में जरूर ये भाव आते हैं कि सारे संचार के लोगों को मैं दुख मुक्त कर दू ऐसा भाव जिन महापुरुषों के भावना मन में आते हैं क्या वो महापुरुष सारे संचार को सुख दे पाते हैं तो वो भी संचार को सुख नहीं दे पाते तो इसका मतलब सिरक यह कही हुआ हम चाहें तो हम सुखी हो सकते हैं तो हम चाह रहे हैं इसलिए हम लोग दुख पा रहे हैं तो यह हमको विश्वास करना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं, हम चाहें अगर हमने संकल्प किया मुझे दुखी नहीं होना है किसी भी परिष्थिती में क्यों नहो, अगर ऐसा भाव मेरे अंदर आया और मैंने संकल्प किया, तो उस व्यक्ति को संचार में कोई दुख दे नहीं सकता तो सुक और दुख ये हम मरे स्वयम के अपने सोच पर निर्भर करता है और स्वयम अपने द्वारा किये हुए करमों का फल हमको भोगने को और उदय में आये हैं और उनको हमें भोगना पड़ रहा है पर इस तरह का ज्ञान हमें हो जाए तो बंदो संथार में हमें दुख से मुक्ती मिल सकती है और बहुत लोगों की यही सिकायत होती हम सब लोगों की एक ही सिकायत है कि मैंने अपने परिभार के लिए किया बच्चों के लिए किया अपने बाप के लिए किया सब के लिए मैं करता हूँ, ऐसा गलत हैमी मेरे मन में होती है, पंतो हम किसी को कुछ कर नहीं सकते, अगर हम कुछ करने वाले होते, तो बंदो एक ही परिवार में जन्म लेने वाले दो भाई हैं, एक लगपती होता है और राजा बनता है, और उसी गर्व से जन्म लेने वाला दूसरा भाई भी हमागने को मजबूर हो जाता है। साहित परवरिष एकी परिबार में हुआ है, बाबाप वही है। दोनों की इच्छा ये कही थी, मैं अपने बच्चों को होनहार बना दो, परन्तु होनहार बनाने के माबाप के चाहने से तो होनार हुआ नहीं जा सकता। जिस व्यक्ति ने अपने दिरड़ संकल्प के साथ अपनी जीवन को आगे बढ़ाया, जीया, तो वो संचार में सफल होता है, और बन्तु जिसने जीवन में हमेशा पराजित ही सुईकार किया है, हमेशा हारा हुआ, शिकाहट भरा जीवन जीने वाला दिखती, जीवन में फिरू सुख बाद सकता नहीं। इसी तरह की कुछ घटनाएं, आप सब लोग सुन रहे थे, कि मदन रेखा, बंदु वो ऐसे नारी, जिसके जीवन में इतनी पवित्रता है, राज्य सुख को उसने इस तरह से ठोकर मार दिया, जैसे आम हमरे सरी से किसी गंदगी को त्याग देते हैं, इतनी सामानी रुप में सांसारिक परिपुर्ण वो सुख को त्याग कर, जंगल के मार्ग को अगर उसने रिकार किया है, इसके पीछे एक ही कारण था, शील की सुरक्षा, जिस व्यक्ति ने इस संकल्प किया, मैं अपनी शील की सुरक्षा करने के लिए बंदो तैयार हूँ, तो बंदो संसार के कोई भी घटना उसे पराजित नहीं कर सकती, और ऐसे नारी जब जंगल में जाती है, जंगल में एक बच्चे को जनम दिया, और बच्चे को जनम देटे ही, मा और बेटे का बिछुड़ना हो जाता, अब बंदो मा तो चाहती थी, मेरा बच्चा बेचा, राज महले में जनम ले, राजकुमार बने भविष्य में राजा बने, ऐसी चाहना तो उसके मन में भी, उसके मन में सपने ऐसे थे होंगे, परन्तो जनम से पूरबही, कुछ ऐसी दुर घटना घट गए, जंगल में जनम लेता है, जनम के समय में मंगल गित गाने बाले भी कोई नहीं है, खुशी मनाने वाला कोई नहीं है, ऐसे जنम में जनम लेने वाला, सामने बाललक सामने बालग और जनम लेते ही, मा उससे दुर हो जाती है, फिर बंदो अकेला उसे जंगल में जंगले प्राणियों का और उन पशों का कितना बड़ा भय था, फिर उस भय के बीच में ऐसी घटना घट गई मिधिला का नरेज पदमरत बन भरमन के लिए आता है और जब उसने किसी बालक के रोने का उसको ऐसा उसके कानों में शब्द गुजते हैं और बनेजदिक में जाकर उस बच्चे को देखता है और बच्चा देखने में इतना सुंदर है जैसे लगता है कोई देव पुरुष है और बंद पदमरत के घर में कोई संतान नहीं है संतान के अभाम में घुम रहा वो प्यक्ति आज मनुरन्यन के लिए जंगल में घुम रहा था उसको जब ऐसा बालक मिलता है और उस बालक को ले करके भगवान का परसाश समझ करके ले के चला गया और इधर मदनरेखा परिशान थी मदनरेखा को लग रहा था जनम जेते ही जिस बालक को मैं दूद भी न पीला पाई और उस बालक से मुझे अलग होना पड़ा और अपने ही पती से जब पूछा कि मेरा बालक कहा है मेरे बालक का परिचे आप दे सकते हैं क बंदोस अपने पती ने जब किके मरकर देव बना हुआ था पती ने कहा कि इस समय हमारा जो बालक है वो मिधिला नरेज पदमरत के राज महल में वो सुक्ष को भोग रहा है इस बात की जानकारी होते ही मदंद रेखाने बंदोस संचार को तो समझी चुके थी संचार की वास् आर्थी हैं और हमारे साथ में रहने वाले हर ब्यक्ति हमारे सुर्थे के करण हमारे साथ संबंद बनाए हुई हैं जीवन्ही केला आया है अकेला ही जाना है, कोई किसी का साथ देने वाला नहीं, इस भात का उसको ज्यान था, और उसने सोचा कि सैयम का राज मार गई, सर्वस्तरेश्टा मार गई, ऐसा समझ कर मदन रेखाने सैयम अंगिकार कर लिए, दिख्षा ले लिए, और बंदो इदर, मिधिला नरेश, जब स हमें आने के बाद, पदमरत ने देखा, कि मेरा जो बालक है, और अब वो लगभग राज्य समाले में समर्थ हो गया, यह सोच होती थी, और व्यक्ति जो, जिसका जिवन त्रिष्ट होता है, और वो व्यक्ति, बंदो हमें इसा ये मन के अंदर धारन करके, बैटने को तयार रहता है, कि जब अवसर मिले, मैं सैयम को अंगिकार कर लूँ, जब मेरे को ये सुआवसर प्राप्त हो, तो मैं धर्म के मार्ग को अपना लूँ, इसलिए तो भगबान महागीर ने स्रावक के मनुरत में यही तो कहा है, सादू के मनुरत में भी यही धावना होती है, ये वो दिन मेरे लिए सवभाग्य साली होगा, अगर मैं आरंब परिग्रह से पुरुन रुप में विर्यफ्त निग्दित हो करके पंच्य महावरत धारन करूंगा, ये भाभी तो होते हैं, अगर ये भाब अगर हमरे इर्दे से निकलने वाले भाब बन जाएं, तो एक ने ए भोग तो लू, यही तो खत्रा है, एक पर हम भीचरन करते हैं, हैदरवाद में गए, तो मैंने कहा भाई, बहुत जादा आना जाना हो रहा है, भाई तु दिक्षा ले ले, तो लड़का कह रहा है, गुर जी दिक्षा लेने का मन तो हो रहा है, लेकिन अभी एक नई पैंड लू, उसके बाद क्या करूंगा, वो भले बच्चे ने मनुरंजन के रूप में का, और हम सब की अवस्ता यही है, अभी थोड़ा सा इसको भोग लू, जो मेरे पास, जो मिला हुआ है, इसको क्या कर लू, मैं भोग लू, उसके बास सहीं अम लूँगा, ऐसा कहता जाता है, और संग्रह विर्ति को बढाते जाते हैं, अम लोग और बंदो, जितना जितना हम लोग निवरित होने की कोशिश करते हैं, उतना ही संसार के निज्जाल में फश्ते चले जाते हैं, हम जो अभी, हमारी जो अवस्ता है, उन अवस्ता को देखें, तो शही है, यह मन के अंदर जो पवित्रता है वो जवानी में नहीं होती है जवानी में जो पवित्रता थी गिर्दा वस्था में नहीं होती है द्यान रखना जितने जितने उमर बढ़ता है उतनी मन की चंचलता बढ़ती है सारी रुप में भले सिथिलता आ जाए प्रंत मानसिक रुप में सिठिलता नहीं आती, मन तो हमारा चंचल बना ही रहता है, मन में तो नह जाने कितने सपने कितने कल पना आए, और बढ़ती रहती है, तो एश लिए कहते हैं, वो सोभाग के साली लोग होते हैं, जो देखते हैं, और सर मिला, समय मिला, अपने जिम्म अंगिकार कर लो धर्मा को धारन कर लो ऐसा ही था पदमरत जब पदमरत ने देखा कि मेरा जो राजकुमार है जिसका नाम है नमी नमी राजा तो नमी जो बालक राजकुमार है नमी राजकुमार जब दिक्षा इसा राजकाज को समालने की तैयारी में समर्थ हो गया तो पूर राज्य को अपने राजकुमार को सौप करके दिख्षा अंगिकार करके वो तो सहीं में जीवन जी रहे हैं और इधर नमी राज्या ने अपने सामराज्य को फैलाया मिठिलाश लेके बंदो काफी विश्तारबाद के साथ काफी छेत्र को उसने काफी छेत्रों में अपना अधिपत्ते उन्हें ने जमाया एक दिन घटरना कुछ ऐशी घट जाती है कि बंदो महाराजा नमी राजा के गज साला में से सफेद रंग की हाथी मनों सफेद रंग का जो हाथी है वो हाथी बंदन को तोड करके भाग जाता है और भागते भागते नजाने कौन से छेत्र में पहुंच गया सोईत रंग के हाथी का मिलना बड़ा कठिन होता था प्रंत कहीं से उनको प्राक्त हुआ सफेद रंग का हाथी जब आज अपने बंधन को तोड़कर भाग गया और उन्होंने खोज जारी की खोज जारी करते करते पता चला वो हमारा जो हाथी बंधन को तोड़कर के निकला था वो तो मालप प्रांत के शुदर्शनपूर विजवाया चंद्रेश के पार चंद्रेश वो सफेद रंग की जो हाथी है वो हाथी मेरा है उस हाथी को लौटाने का काम आप करो जब इस बात का प्रस्था उन्होंने भेजा उस समय चंद्रेश ने कहा छेत्रियों के अधिन में जुर रही हुई बस्तू होती है वो यु तो नमी राजा ने उद्ध की तयारी कर दी चोटी सी घ unable होती है और इच्छोटी सी घतना होती इस और गलत वयमिया उद्ध पएदा यह त्टी की चोटी शी घलत वयमिया आप दो दिन पहले वाचनहचार जी के मुखारविन शेक प्रगट ना शुन रहे थी, एक डाशी ने राणी के कपड़े पहिन करके, बिस्तर में लेटने पर, और बन्हें कितना बड़ा क्या हो गया, संका का माहोलो बन गया, राजा समाजता, राणी गलत है, राणी समझती राजा गलत है, महामंत्री समाजत कौन हमें वısı सही रास्ता दिखा है और बंदो उसमें सिरक यह कि वो दाशी तो थी जो सत्य को क्या करते थी समझते थी हंतर भी जांके शाहिदो दाशी नही क्या कर दिया होगा इसी तरह हमारे जीदन में भी किसी के साथ हमारा जगडा होता है युद्ध होता है लड़ाई होती है होता कुछ भी नहीं है अगर उसके बारीकी में पहुचने की कोशिश करें अगर हम जहां से जगडा पैदा हुआ उस सत्य तक पहुचने की कोशिश करो कुछ भी नहीं होता है फलाने ने इशा कहा था उस फलाने ने फलाने से कहा फलाने ने इसा करते करते बंदू इतना दूर दूर अबंद आ जाता है और किसी के बारे में एक मिनट में हम क्या करते है गलत धारना बना लेते हैं और एक बार जब किसी एक्ति के परती आपके गलत धारना बन जाती है फिर उसको मिटाना इतना आसान नहीं है गलत धारना ब तिरे सही करना इतना सहज नहीं होता है तो उदर चे चंग्रया युद्ध के लिए तयार है दोनों रण भूमे में बंदों युद्ध करने के तयारी कर रहे हैं और बंदों दिना करने ही हजारों वहाँ पर मनुस्यों क्या करने वाली है बली चड़ने वाली है ये दया ये करुणा के भाव अगर मन में आ जाए अरे बाबा चलो इस हाथी के त्यागने से अगर हजारों लोगों की जान बस्ती है तो क्या आफ इसके अंदर घाटा का सौधा है ऐसा तो कभी सोचता नहीं है अहंकारी व्यक्ति भमंडी व्यक्ति हम अपने नान अहम को क्या करता है मुल्य देता है अपने दंभ में रहता है और उस दंभ कोई सुरक्षा करने करने में नजाने कितना नुक्सान सौईम का भी कर लेता है अहंकारी व्यक्ति सोचता तो यह है कि मैं सामने वाले व्यक्ति को क्या कर रहा हूं बंदो सही कर रहा ह लेकिन कोई सही नहीं कर सकता, स्वेन क्या करता है, पराजित हो रहा होता है, इसलिए बंदो दोनों के दीज के अंदर युद्ध की तैयारी हुई, युद्ध का प्यूल फूंच फूंका गया, और बंदो युद्ध करने की तैयारी कर रहे थे, उस समय ये सूचना जब पू राज्ये उनके अधीन में थे, तो दोनों की युद्ध की जब तैयारी होने लगी होते समय इस बात की जब जानकारे, पूरे शहर में, पूरे देश में, राष्ट में जब फैल गए, उस समय बंदो, ये जो मदं रे था, जिन्नोंने दिख्षा ले रखे थी, और उनका न चंद्रयस, वो भी स्वहिम उनका ही पुत्र था, अब देखिए बंदो, जीवन में क्या-क्या घटनाय घटती हैं, और जो दोनों राजा युद्ध करने की तैयारी कर रहे हैं, दोनों अनभिध्य हैं एक दुसरे के संबंद से, और बड़ा जो चंद्रयस है, वो बड़ा भाई है, और इधर नमी राजा वो छोटे भराता है, और दोनों की बीच में जब युद्ध की तैयारी चल रही थे, उस समय बंदो सुब्रता सिरे ने अपने गुरुनी से आग्ये लिया, और उनने कहा कि गुरुनी मैया, उसी रण भुमी पर मेरा जाना बहुत आवस्यक है, कि बहुत बड़ी दुरगटना घटने वाली है, हजारो वेक्तियों की वहाँ बली चड़ने वाली है, और ऐसी बली चड़ने वाली उस घटना से, अगर मेरे जाने से, अगर हजारो वेक्तियों के प्राण बस जाते हैं, तो इसमें आपको मुझे आग्या देनी पड़ मस्ते थे दुरो भी धर्म को मानने वाले दोनों राजाय थे और दोनों ने जब देखा साद्री जी आई है वह दोनों राजा अपने गोड़े से अपने हाथी से नीचे उतरते हैं और उतर करके अपने हथियारों को उसी जगा पर रखकर साद्री को बंदन करने के लिए दोनों बंदन मी करते हैं और आशिरवाद भी लेने के लिए आजाते हैं कि चलो कमस्यम युद्ध सुरू होने से पहले हम साद्री जी से आशिरवाद लेते हैं ऐसा दोनुने सोचा और आशिरवाद लेने केलिए जब दोनों सामने आते हैं, दोनों सामने आएं तो बन्धों दोनों को ही सुब्रताशिरी, महासाधव जी ने बोध देना सुरू किया, कुछ ऐसा ज्यान देना शुरू किया अगर तुम युद्ध किस के लिए कर रहे हो, युद्ध कर रहे हैं, तो किसके साथ कर रहे हो, किसके को मारने की तैयारी तुम करने लगे हो, ऐसा जब जान करे दिया, तो बंदों दोनों ने पूछा, तो उस समय मदन रिखा, ने संपूर्ण अपना परिचय कोल के का कर दिया, रख दिया, और संपूर्ण परिचय कोल के टरग्ते ही ऑंदो आज तक नमीराजा diplom Blue एठीक इस बात का भी पता नहीं था कि मेरा जनम जंगल में यह वह अर मेरे माता और की हैं नैरे उसको जनम wide.. कर चुके है यह जो दilty इस बात का तो मेरे dataogen था व 라는 असऩिए को नशाखिछ मिराजा ने अपने बड़े भाई को क्या किया बंदन किया और बड़े भाई चंद्र यպस otherwise ने गले लगाया और गले लगाने के बदोनों के आखों में क्या होते हैं आशू की धारा बैती है और उस घटना को माता को देख कर। दोनों के राज्य की और जा रहा था जाते जाते बंदो कभी-कभी हमारे जो अशुक कर्म होते हैं अशुक कर्म का फल रूंत प्राप्त भी हो जाते हैं तो बंदो चन्द मनीरत जब अमने घर लौट रहा था पर लौट भी नहीं पाया रास्ते में ये काले से जहरीले साफ ने उसको और वहीं पर उसकी क्या होगे इदर यूग बाहू की मिर्थू होती है तो उदर मणीरत की मिर्थू हो गए मणीरत की मिर्थू होते ही ये मदंद्रेखा के बड़े बड़ा पुत्र तो दोनों पुत्र वहां पर मदंद्रेखा का जो पड़ा पुत्र है उस बड़े पुत्र क राजा चंद्रयस था और इदर मिधिला का राजा बंद्र नमी राजा ये भी दोनों मदंद्रेखा के पुत्र थे मदंद्रेखा ने जाकर के इस असलियत का ज्यान दिया बूद दिया उसी युद्ध के मैडान में युद्ध करने की तैयारी कर रहा है और चंद्रयस बंजो जब तक अग्यानवस्था में था, उस समय एक हाथी को छोडने को तयारने, वो भी दूसरे की हाथी, उसको छीन करके वो बैठा हुआ था, बंद संपुरह राज्य देने को क्या हो जाता है, तयार हो जाता है, माता को उसने नमना किया, और उसने का, हे माता, मैं तो तुम्हारे साथ ही क्या करता हूँ, सही यह मंगी कार करता हूँ, और अपने छोटे भाई नमी राजा को बोला, ले ये सारा राज्य क्या है, तेरा है, और मैं कुछ नहीं जानता, मैं पर माता के साथ क्या कर रहा हूँ, दिक्षा लेने के लिए जा रहा वो दिख्षा लेने चला जाता है और नमी राजा बंदो उन्होंने दोनों राज्य की जिम्मेदारी उनको मिलती इदर मिधिला पर दे और उदर माला पर दे दोनों पर दे तो दोनों राज्य का संचालन करती हुई वो अपने जीवन को आगे बढ़ा रहे हैं और ब जो प्रवचन सुन रहते जिस विशे को सुन रहते अन्यत भावना दो इसके बारे में एकत्त भावना और एकत्त भावना भाने वाले ये नमी राजा ही है और इनके नाम के साथ नमी राज रिष्टी लगता है तो इसके अंदर कहीं न कहीं कोई न कोई ऐसा विशेश कारण ह जिसके करण उनके साथ एसा लगता है इसी तरह श्रीनिक चारित्र चल रहा है उसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा रहे हैं श्त्रोता सुन लो ध्यान लगाकर श्रीनिक चारित्र सुन आती हैं धर्म श्त्रोता सुन लो ध्यान लगाकर श्रीनिक चालांतर से कुड़कुड भेजा बीना कुकड के संग लड़ना इसी को खोब सिखाना उकम दिया बेढ़ं श्त्रोता सुन लो ध्यान लगाकर श्रीनिक चारित्र तो बंदो महाराज श्रीनिक अब उनकी जो लड़ाई है वो परतिष्ठा की लड़ाई बन चुकी थी पुराने उस भाव को तो भूल चुके थे अब उनको ऐसा लगा कि हर मेरे प्रसन का उत्तर बड़े सहज रुप में दिया जा रहा है और उन्होंने देखा मैंने पहले इससे पहले जो मैंने बकरा भेजा और बकरे का भी निरिक्षण परती दिन करने के लिए अनुचरों को भेजता रहा और कहीं मैंनों तक उस बकरे को देखा नो उसका वजन बढ़ रहा था नो उसका वजन घट रहा था एक जैसा वजन और होने का कारण भी जब अनुचरो उन्हें जाके महाराजय स्रिनिक को बतला दिया, कि वो सामने एक शेर को बादा हुआ है, पिंजरे में रखा हुआ है, पिंजरे के सामने बकरा है, तो इसलिए उसका वजन बड़ नहीं पा रहा है, महाराजय को लगा, कि यहां पर भी हम हार गए हैं, पराजित हो गए हैं, तो उन्हें एक और समस्चे डाल दे, उन्हें एक मुर्ग को दिया, मुर्ग को भेजा, और उस मुर्ग को कहा, इसको बिना दूसरे मुर्ग की युद्द करना क्या करो, मुर्गों की लड़ाएं बड़ी खतरनाक लड़ाएं होती है, आप लोगों को तो ऐसा उसर मिला ही नहीं होगा, तो आपने ऐसे माहूल में जन्म लिया ही नहीं है, मुर्गां जब लड़ते हैं, पूरे खुनम-खुनों क्या होते हैं, हो जाते हैं कभी-कभी तो एक मुर्गा क्या हो जाता है, मर ही जाता है, इतनी खुंखार दोनों के लड़ाईया होती है कहीं दिन तक चलती है लड़ाई एक दिन एक गंटाने दो गंटाने पूरा पूरा दिन क्या होता है मुर्गों के लड़ाई एक दो मुर्गे जो ते आपस में लड़ते रहते हैं युद्ध करने के बाद जब कही और उनकेम अन्नेने मुरगे को भेजा नदिगरामबासी परिषान नदिगरामबासी तो उनके बास तो ये की अत्याद था अब है कुमार के पास पहुंचते हैं और अब है कुमार से पूझा कि अकले मुरगे को युद्धreiben करने कैसे शिखाया जा सकता है, तो अभे कुमार में तरकिभ बदाई, उने ने का, बड़ासा दरपन क्या कर दो, सामने रख दो, और दरपन के सामने इस मुर्गे को क्या करो रखो, सामने जब मुर्गा दिखाई देगा, क्या कि उसकी अपनी परच्छाईयां, परतिविंग सामने दिखाई देगा तो वो क्या करेगा उस मुर्गे को मारने की तैयारी करेगा और लड़ते लड़ते वो धरपण में अपने चोंच को मारेगा तो अकेला ही क्या करेगा लड़ने में युद्ध वो शिख जाएगा कुछ ऐसे बातें बंती चली गई और बं शरादू संशार में हो ही नहीं ऐसी घड़ना उनने बेजी उनने गा कि भाई हमको राज दरवार में रेतों की रसों की आवश्यक्ता है बालुआ होता है रेतों जो होता है रेत के रसों की आवश्यक्ता है कम से कम हमको एक को इंटल क्या कर दो तुम रेतों के रस्य राज महले भीज़भा दो अगर रेत के रस्षी तुम नहीं भीज़भाओगे तो राजा तुमेरे नंदीकराम को लुट लेगा अब इतना आसाने रेति के रस्षी बनाने का तरीका संच्वार में शो ही नहीं सकता, कहीं कोई उपाय हो नहीं सकता लंदिगराम वाश्वी ने सोचा तिरह फसाने के लिए अमरे साथ इसा व्यवाद किया जा रहा है अब वो किस तरह से रेतों के रस्ता बना करके वह पहुंचाते हैं राजगरी नगरी में ये तो समय के अनुसार आपके समक्स रखने का प्रत्न करेंगे इतना क तुमको मेरा नमसकार सर्व जगत के अलंकार प्रणाम तुमे में राहर वार तिन जगत के नाथ आपके चड़ों में जाओं वलियार ववसागर के सोशन करता तुमको वंदन वारंबार ववसागर के सोशन करता तुमको वंदन वारंबार परसंग चल रहा है चरण करणान योग का चरण करणान योग में जो तपाचार होता है तपाचार में जो बाहर परिकार हैं उनमें तीसरे आभ्यांतर तप तपाचार का परसंग अभी आफलों की समक्षच चल रहा है तीसरा आंतरिक तप है बयाबृत्य बयाबच्च भी कहते हैं बयाबृत्य भी कहते हैं सेवा भी कहते हैं शहयोगी भी कहते हैं सुसरुषा भी कहते हैं साता पहुचाना कहते हैं ये सब इससे ही मिलते जुलते हुए सब्द है तो बयाबिर्त तब के संबन्द में जो बातें चल रही हैं ये जो इसेवा करना सहयोग करना सुसरुषा करना साता पहुचाना ये सब हम सामानने रुप से बोलते भी हैं, सुनते भी हैं, करते भी हैं, अब्यास भी करते हैं और ये ही सब हमारे जीवन के अंदर चलता रहता है लेकिन विशेश रुप से शाश्रकार यहां पर आमतरिक तप का वरणन करते हुए बैया बिर्ट का विशे सर्थ करते हैं आगम की भाषा के अंदर ये बोला जाता है जव कोई सादक तपस्षरिया करते हुए साधना करते हुए ज्यान की इतनी गहराई को छो जाता है ज्यान आदी साधना की इतनी गहराई के अंदर चला जाता है भेद विज्ञान का इतना गहरा अभ्याश कर लेता है तो उसके लिए है कि प्राणी मात्र के परती प्राणी मात्र को दुख नहीं देना तकलीफ नहीं देना परिशान नहीं करना आशातना नहीं करना प्राणी मात्र के परती कोई दुख दर्द नहीं देना अब ये चीज बहुत गहरी है लेकिन ये आगम की भाषा आगम का ज्ञान आगम के सब्द इनी की अंदर कभी-कभी कुछ ये उसको बिचार विशेश रुप से न समझने के कारण या उसमें कशायादी का प्रवेश होने के कारण ये बड़ी गड़मना के परिणाम भी हो जाते हैं जैसे बैया गृत तब को लेकरिके एक परंपरा चली है उस परंपरा को कहते हैं तेरपंथ परंपरा जो तेरपंथ परंपरा है इसका भेद है इसकी 25 ये संपरदाय का निर्मान और ये तेरपंथ विचारधारा ये बैया बृत्य तब के अर्थ से निकले वी है और कहां आंतरिक तब है कहां बैया बिर्थ तब है लेकर इसी तब से एक पूरा संपरदाय खड़ा हुआ जो की तेरपंथ परंपरा के नाम से जाना जाता है तो बहुत बिचितर बातें होती है बहुत बार थोड़ा सा अर्थ बेद से कहीं का कहीं इन्शान पहुंच जाता है अब बात ऐसी हुई आगम की एंदर जो लिखा हुआ है आगम की एंदर बया गृत तब का जो बरणब की बया गृत तब करने वाला सारक चाहे पराणी हो चाहे भूत हो चाहे जीव हो, चाहे सत्तो हो, चेतना मात्र को कोई तकलीप नहीं देता, उसको मारता नहीं है, उसकी हत्या करता नहीं है, उसको आशाता पहुंचाता नहीं है, उसको परिशान करता नहीं है, चाहे एकंद्रिय हो, बेंद्रिय हो, तेंद्रिय हो, नारकी हो, या पशू हो, मुनस्य हो, कोई भी प्राणी हो, कोई भी जीव जगत की अंदर जितने भी प्राणी है, उनको किसी भी परिकार की तकलीफ नहीं पहुंचाना, उनकी हत्या नहीं करना, उनको दुखी नहीं करना, उनको परेशान नहीं करना, ये बयागृत तपस्षरिया है, बयागृत का त तपस्वी जो है किसी भी प्राणी को कोई तखलीप नहीं पहुंचाता यह तो आगमकार्थ अब यहाँ पर एक प्रश्ण पैदा हुआ अब यह प्रश्ण पैदा हुआ ठीक है वो जो वैयागृत तपस्वी है वो किसी को तखलीफ नहीं देता लेकिन कोई तकलीफ में हो कोई बिमार हो कोई अशकत हो कोई परवश हो कोई साहरे के लिए चिला रहा हो कोई बंचने के लिए चिला रहा हो कोई साहता मांग रहा हो तो उसके लिए क्या करना उसको तो साहता पहुंचानी चाहिए न तो यह हुआ, तो यह बयाविर्टतप का अर्थ वहाँ पर क्या करेंगे, एक प्रस्न पैदा हुआ, जिग्यासा पैदा हुई, आगम की अंदर तो यह कहा गया, किसी भी प्राणी को तकलीप नहीं देना, यह बयाविर्टतप है, और बाइदिवे कोई तकलीप में है, हमारे सामने हैं, तो उस समय बयाविर्टतप स्वरी क्या करेगा, तो उसके अंदर यह अर्थ हुआ, कि कोई भी ऐसी तकलीप में है, परेशानी में है, दुख दर्द में है, तो ऐसे प्राणीयों का निश्काम भाबना से, निश्परयोजन भाबना से, निश्वार्फ भाबना स उसके एवज में कुछ भी पाने की इच्छा रखे बगेर, निश्काम भाबना से, उसको साता पहुँचाना, यह भी बयाविर्टत अब की अंतरगत है, यह जह इसके अर्थ करने वाले टिकाकार, भास्यकार, उन्होंने इसका समानान दिया, यह आगम के अंदर यह लिखा आए कि किसी भी प्राणी को तकलीफ नहीं देना, यह बयाविर्टत अपस्दिया है, फिर प्रस्न उठा, बाइदिवे कोई तकलीफ में है, तो उसका क्या करना, उन्हें का निश्काम भाबना से, उसके बज में हमारे को मान मिले, सम्मान मिले, पैसा मिले, आदर मिले, बा उसको साता पहुचाना, यह जो है, यह भी यह बयाविर्टत अपके अंतरगत है, यह स्वीकार हुआ, और बरसों तक सैकनों हजारों बरसों तक यही परमपरा चलती रही, तो अपने समाज के अंदर, जैन समाज के अंदर, जैसे अन्दान है, पान दान है, बसर दान है, न को भी काम है शेवा के काम दुनिया भर के संशार के अंदर चलते रहे दो डाई सव वर्ष पहले एक और विचार दारा पैदा हो गई भाई ये बैया बिर्त तप में इतना तो बिल्कुल ठीक है कि बैया बिर्त तपस भी किसी भी प्राणी को तखलीफ न दे ये तो हमारे को बिल्कुल मानने है लेकिन कोई तकलीफ है तो उसकी शेवा करना ये गलत है ये वीचार पैदा हो गया आगम में तो लिखा नहीं है उन्होंने तो सिरा लिख दिया कि किसी भी प्राणी को तकलीफ नहीं देना बैया बिर्त ततप है तो फिर आप ने ये कैसे चोड़ दिया कि किसी को तकलीफ है कोई बिमार है कोई परिशान है कोई मर रहा है कोई चिल्ला रहा है तो इसको शहयोग देना भी जहे बैया बिर्त ततप है ये गलत है ये वीचार दारा जेड़ दोशों साल पहले ये वीचार दारा आगे और आई कहां से इसे बैया घृत की अर्था से तूने का इसका मतलब अवज मर रहा है चिल रहा है जल रहा है परिशान हो रहा है गिर रहा है तकलीफ में तू उसको सहयोगी नदे उसकी सेवाई में करें वह निश्काम भावना से तो कर सकते हैं जैसे बिना स्वार्थ के तो कर सकते हैं, बिना अपेक्सा से तो कर सकते हैं, होगतार नहीं है। सेवा करना हो, सहयुक देना हो, तो स्रिफ दिख्सित आत्मा हैं, स्रिफ सहियमी आत्मा हैं, कोई सादू हो, सहियमी हो, आचारे हो, उपाध्याय हो, पंच महवर्त धारी हो, सारे पाफों का त्या किया हुआ हो, उसको तो साथा पहुंचा जा सकता है। लेकिन इसके अलावा किसी को भी अगर साता पहुंचाते हैं, तो पाप कर्म का बंदन है, वो गलत है, ये नहीं करना चाहिए, ये विचार धारा पईदा हो। और इस विचार धारा को जिनोंने फलो किया, पहले तेरे जनोंने फलो किया, और तेरे जने ठानक बाशी परमपरा से अलग हो गए, वे आफ लोग जो करते हैं, ये गलत है, आफ लोग अन्न दान, पांदान, शहयोग, सेबा, दबाई देना, बिमारों की सेबा करना, ये जो सब के लिए कहते हैं, ये घलत है, हम तो इसको नहीं मानते, ये तो भग्वान की बाणी से अलग है, ये तो गलत है, इसलिए तेरा जने ठानक बाशी जो परमपरा थी, से उतामबर परमपरा थी, उससे अलग हो गए, तो उनने का, ये प्रभू, तेरा पंथ, हम तो तेरे पंथ के उपर चल रहे हैं, सही तुमारे पंथ के उपर चल रहे हैं, वहां से तेरा पंथी समाज का निर्मान होगा, और कहां से पढ़िदा होगा, इसकी जड़ बहियाविर्थ्य तप है, और कभी-कभी अर्थ का अनर्थ हो जाता, या फिर जो एक कुछ समझने की अलग- जिसका बरणन सासर की अंदर किया हुआ है उसी की उपर नवालूम कितने अजारों परस तक उसका आचरन होता रहा क्योंकि जह उसमें यह हुआ भई निश्काम भामना से तो हम सेवा कर सकते हैं यह जो है यह यह जो बैया गृत्त अब की अंतरगत है लेकिन आचार फिरना बरव Canada इसी कल गलत गलत है तो फिर विवाध की और कि इसका मतल bid dull गिर रहा तो गिरने ne जा चुह को इस अस यह तेश्क हैं जाने जाना हमने नहीं गिरना हमने हमने इस बिल्म जोचना नहीं है पस इतना बहुत है इतना बहुत भाई अगर तब इतना ही है कि हमने किसी को तकलीफ नहीं देना है हमने किसी को मारना नहीं हमने किसी को जलाना नहीं हमने किसी को फूकना नहीं हमने किसी को गिराना नहीं हमने किसी को घाल नहीं करना है लेकिन हो गया तो हो गया उसका कर्म है फिर उसमें हम जह बीच के अंदर ये शेवा की वावना लेकर के कोई बेवदानन नहीं डाल सकते अगर ये डालते हो तो गलत है तो इस बात को लेकर के फिर बिवाद पैदा हुआ कि भई ये तो बिल्कुल गलत है सारे संसार के अंदर दया के लिए करुणा के लिए सेवा के लिए कितना कुछ किया जाता है और हम ये कहें मरते विए को बचाना पाप है गिरते विए को समालना पाप है या जलते विए को अगनी से बचाना पाप है यह कैसे हो सकता है उन्हें का नहीं हो सकता है तो हम तो इस दो मान नहीं सकते हैं यहां से तेरपंथ परम्परा प्रारंब भगी अधिया भृत्त तप के अर्थ से जो है तो कहां कहां से कैसी जड़ें पैदा हो जाती है कैसा भेद पैदा हो जाता है अवस्परम्परा के कि एक सेख बड़ेकर के वास्यकार एक सेख बड़ीकर की कभी एक सेख बड़ेकर के विद्वान हैं लेकिन हो लोग उसी से तो पुष्ट करते हैं जो हम बैयाव 250 की बात करते हैं ओओ भी 217 है और यह जो दिंग युद्षेवत्अंबर जैन समाज की तरफ सी सीजा बात गलत सेवा करना हो तो केवल साधु साधियों की सेवा कि जा सकती है केवल उनको साथा पहुंचा जा सकता है उसके अलावा कोई भी असेयती प्राणी है उनको कोई भी सेवा करना यह धरम नहीं यह अधरम है यह विचारधारा और यह प्रविर्थी चलती है और जिस समय ये विचारधारा चली तो इसका बड़ा भारी विरोध हुआ सारे भारतिय जितने भी मुल्के के दर्म परंपराएं सब का विरोध हुआ कहीं रूखने की जगा नहीं मिलते थी कोई भोजन पानी देना पसंद नहीं करता था कहीं कितने ही ऐसे छेत्र थे उनकी अंदर जाना पसंद नहीं अंदर गुषने नहीं देते थे उनने का ये भी कोई दर्म है ये भी कोई बग्मान मा बिर्शामी का दर्म है ये भी कोई अईशा दर्म है किसी की रक्षाई नहीं करना किसी को सहयोगी नहीं करना किसी बिमार को दबाई नहीं देना मरता है तो मरने दो बहता है तो बहने दो डुमना तो डुमने दो ये कोई दरम हुगा तो इसका बड़ा भारी विरोध हुगा और उन संतों ने अब इतनी इतनी तक्सलिफें थी और किशी विश्वास को लेकर के चले थे इस मशान गाट में रुखते थे रेते के उपर खारा राजस्थान हो तो रेत से भरा पड़ा रुखने की जला नहीं मिलती थे गर्मी के मौसम में रेत के उपर पड़े रहते थे इस मशान गाटों के अंदर रहते थे कहीं कहीं दिन तक तपसरिया करते थे और ऐसा चलते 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 कुछ लोगों ने सोचा अरे भाई इतना जो तपसरिया कर रहे हैं इतना कश्टिम सहय कर रहे हैं अरे कुछ नगुस तो होगा अरे कुछ नगुस तो इनकी बात भी होगी न बिना मतलब कि तू कोन हैसा करता है चलो भाई इनका कुछन गुष्टो शहयोग करना पड़ेगा नहीं का कुछन गुष्टो मान संबान करना पड़ेगा वो जितना जितना उन्होंने त्याग और तपस्रिया की उसकी बज़े से फिर उनको परतिष्टा प्रारम्भ होगे औ और आगे चल करके इस बात को कोई सुईकार नहीं कर सकता था इसरी आचार तुलसे ने कहा भई ध्यान साधना की शिविर लगाओ यह अपने सिद्धान के कहीं है बोलोगे कहीं है तो मुश्किल हो जाएगा इसलिए पंचसील का निकालो अनुबर्ट का अंदुलन निकालो ध्यान का अंदुलन ध्यान सिविरों का निकालो जिनको जो पबली कली कुछ ने कुछ बोल सकें लेकिन अपनी चीज अगर रखेंगे तो भई पत्थर बाजी होगी परिशानी होगी तकलीब होगी लड़ाई जगड़े होंगे यह आचारे तुलसे जीने फिर इस चीज को थोड़ा बदला उन्हें का जो हमारा अपना विश्वास है जो हमारी अपने सिद्धानत हैं हमने अपने घर के अंदर पक्के लोगों को बतलाना पबली कली अगर तुम यह बतलाओगे तो बड़ी बारी मुसीदवत होगी आजकर मुसीबत ही हो रही है इसलिए पबली कली यह बात नहीं करना जो हमारी माननता है जो हमारे पक्के लोग होगे उनको बताएंगे अपने सिद्धान ने क्या करना है पुलिकली अनुवर्ट का अनुवर्ट चलाया जो उन श्रावक के जो पांच अनुवर्त है उनका अनुवर्त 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 तादात के अंदर तेरपन्ति समाझ के अंदर सादु लेकर कि बे浏द पएदा हुआ एंट्धी परंपर का जनमी यहां से हुआ कि सब्सक्राइब आखिरो करना ऊस्पराइब यह दरभ्येम ंड्रय सहतराू यह चलो करना करो कोई बात नहीं तो मैं यह कह रहा हूँ यह जो तप हैं यह शिद्धान्त हैं यह आगम के अंदर आई हुई चीजें हैं और इनको सही धंग्षे समझना भी कितना कठीन काम होता है और कभी-कभी विचार भेद होते हैं तो उसके परिणाम कहां से कहां कहां अंतर तप अंतर तप में तीसरा अंतर तप जो आत्मा को परमयात्मा की नजदीख लेकर के पहुँचने वाला है इतनी गहराई के अंदर करने वाला है लेकिन उसी से इतना बड़ा बिरोद पैदा हुआ इतना बड़ा भेद पैदा हुआ, इतना संगर्ष पैदा हुआ, इतना मनमुटा पैदा हुए, और आब तो यही सही है, अभी तो आचार जी ने यह भी घोशना कर दिती पीछे, जो जैन 13 पंथ परंपरा के जितने भी युबक हैं, उनकी सांदी 13 पंथ परंपरा के लड़क उसमें भी नहीं देना यह जोशना करने के बाद काफी आयतो बाल मुझ गही थी, और यह ऐसा कैसे कर सकते हो, आज हमारा समाज उसा है, आँचार जही घोशना कैसे कर सकते हैं, लेकिन चलता है, अब जेनी के पास बल होता है, सग्ति ऋती है, पीठ बल होता है, वनकір तो आ इतने पईदा हो जाओ कि तरोठी बेठी का भी संबंद बंद करो इसमें अपने ठानक बाशी और मुर्तिकुजा कर दिगंबर उन परंपराओं के अंदर की देने के लिए मना कर भिया हो तेरपंथी बच्ची होगी तो तेरपंथी मानने वालों के साथ ही होगी और तेरपंथी लड़का होगा तो तेरपंथी लड़की से ही साथ ही होगी दूसर इसके नहीं करता है तो ये इनी चीजों से जो अद्भुच चीजें होती है आत्म साधना के उचाई होती है लेकिन कभी-कभी उनकी अंदर भी ऐसे बेद पैदा हो जाते हैं जिससे समयाच के अंदर बड़ी भारी बिडंबना भी क्या हो जाती है पैदा हो जाती है तो बैया विर्टत तप उसक से अर्थ क्या होता है और अर्थ क्वेद होने के कारण क्या से क्या हुआ हमारे समाज के अंदर कितना बड़ा एक बर्ग अलग हो गया और इस परिकार कहीं संपरदाय बीच के अंदर पैदा हो गए ये सब बात हैं इस तपस्षरिया की संबंद में जो इसके संबंदित थे को आप लोग की जानकारी के लिए बिद्धवेश के लिए नहीं, लड़ने के लिए नहीं, बुराई करने के लिए नहीं, किसी का अपमान करने के लिए नहीं, ये शरीब एक जानकारी के लिए कि अमारी मान्यता भेद क्या है, क्योंकि अगर किसी को पूछो वे थानकवाशी और मुर्थी पुज़क की अंदर क्या अंतर होता है कहते हैं उने की मुपट्टी छोटी होती है और उने की लंभी होती है बस और इसे रखेंगे तो शारे ठानेकवाशी समझेंगे इसलिए थोड़ा सा इसको बढ़ा लग इसलिए दो अंगुल उनने एक अंगुल इदर से बढ़ा दिया कि लोग को परिशा करता हमें तो पता है लेकर लोग को कैसे पता लगे तो आज कल आफ लोग सिर्फ इतना वेद समझते है कोई पूछे ने किसी से पूछे तेरपंति और हमारे में क्या अंतर है जी कोई संता आए कोई देखे युवग बगरा पूछे तो माता पिता भाई बैन यही बतला देते हैं पर जो थानक वाशी हम लोग है न हमारी मुखट्टी छोटी होती है और तेरपंतियों की लंबी हो किसी के पास इतना जै वो इतना जै जिग्यांसा बगरा है इसलिए परसंग आया था इसलिए परसंग के अनुशार ये चीज बतला दिया और बहुत से तरक ऐसे हैं बहुत से अकात्य तरक उनके ऐसे हैं कि बड़े-बड़े विद्वान भी उस चीज को सुईकार करते हैं क्योंकि बड़ा बारी समाज भी उनके पीछे हैं तो एक तरब से हम किसी को एकदम गलत या किसी को एकदम सही तो हम कहा नहीं सकते हैं किसी को निश्यरूप से कहीं बेवारिकता का चलता है कहीं निश्य का चलता है कहीं कुछ का चलता है ये परंपराइं चलती रहती हैं औ और दिगंबर पर हमारे परंपरा, हमारी से उतांबर परंपरा है, इसमें मुर्ति बुजा के ठाने पाशी, इसमें बेवहारिक धर्म को जाना महत तो दिया जाता है, और दिगंबर परंपरा के अंदर निश्य की उपर बहुत जारा हो बोलते हैं, वो निश्य की दृष्टी अगर आतमा को तकलिफ ही नहीं होती, तो काई को परिशानी होती दुनिया के अंदर, अब ये बिवारिक्ता, और उसके अंदर निश्य द्रिष्टि, और बिवार दिष्टि के अंदर भी बड़ा अंतर होता है, दिगंवर परम्परा हमेशा प्रणन करता है, तो निश्य द् परंपरा उस सोच को ले करके आगे बढ़ता है कौन गलत है कौन सही है इसकी तरफ हम यहां पर आमी सबा के अंदर नहीं जा रहे हैं लेकिन एक चीज उसकी अंदर कई से कई से बेद पैदा हो जाते हैं कैसा बीचार अंतर पैदा हो जाता है यह सब आप लोगों की जानकारी के लिए हमने दिया है तो बड़े प्रेम से आफ लो बोलेंगे मिलता है मिलता है आरंद प्रभू की वानी से मिलता है मिलता है आरंद प्रभू धरम लगता प्यारा प्यारा धरम लगता पापों की वह बहती धारा पापों की वह बहती हो जाती है बंद प्रभू की वानी से हो जाती है बंद प्रभू की वानी से मिलता है मिलता है आरंद प्रभू की आरंद प्रभू आज हमारी धरमशवा में दूर दूर से हमारे विशेष मेहमान आई हुए है जैसे छेड बंबई खार से जैन यहां पर आए हुए है जो करमठ कारे करता है और आपके जैननगर के दामाद है अपने ससुराल में आए है उनको भी बहुत बहुत बंगल कामन आए है ठेठ नंदुर बार महाराष्ट से कोठारी परिवार यहां पर आया हुआ है हमारे संकित महाराष्ट साथ कोठारी परिवार से है उनकी परिवार जान है वो भी यहां पर आये हुए है उनको भी बहुत बहुत बंगल कामना है देते है दिल्ली और सोनी पत से भी हमारे स्रावक स्राविकां का आना हुआ है उनको भी बहुत-बहुत मंगल कामना है, बहुत-बहुत सदवामना है एक विशेश परिकार की सूचना है हमारे पुनित्मन जी महारा सामने जन तत्तो परिकाश के उपर प्रस्न पत्र निकाला हुआ है उसको जे बहने, भाई लोग उसका जे पेपर भी भर रहे हैं घर में बैठ करके एक छोटे बच्चों के लिए 108 नवकार मंत्र को लिखने की पर्तियों की ताओं उन्होंने रखे हुई है जो भी घर में लिख करके जम्य करना है तो दोनों पर्तियों के लिए पर्तम, दिवतिय, तिर्तिय, आदी जो पुरुषकार देने का अभी किसी का आया हुआ नहीं है वो बाकी है कोई भी परिवार, कोई भी स्रावक, स्राविकाएं ये दोनों परिक्षाओं के परिक्षार्थियों को उनके जो है रिजल्ट के अनुशार जो उनको पुरुषकार देना चाहते है तो पुनितमनीजी महराज साब से संपर्क कर लें क्योंकि बच्चों का 108 नमकार मंत्र लिखने की परतेवी गिता है और बड़ों के लिए जैन तत्तो परिकाश का प्रस्नज है उसको करने का है तो जो भी इसमें भाग लेना चाहते है सहया योग देना चाहते है वो पुनितमनीजी महराज साब से संपर्क कर सकते है और जिससे ये कारिकरम बहुत अच्छी तरह से आगे से आगे बढ़ सके और आज इस मेने का पहला रहिवार है और पहले रहिवार को परवर्तक, शान्ति, आशिष, सेवा, संप की तरफ से सामाईक दिवस रखा जाता है और इस दिन सब को आवगान करते हैं सामाईक के लिए और शाथ साथ में उस संप के जितने भी सदस्य हैं उनके लिए भी कहा हुआ है कम से कम मैने में एक दिन सामाईक गुरुप से सामाईक करने के लिए परवचन के अंदर पहुचना है इसलिए कहीं जो भाई लोग आज परवचन के अंदर आई हुएं उनको भी बहुत-बहुत मंगल कामना है, सदवामना है देते हैं और इसी संस्थान की तरब से परवरतक सामती आसीस शेवासें की तरब से शामती लोग होस्पिटल में जहां शेवा का कामलागातार चलता है वहाँ परсыл डाइलेशस सैंटर भी चलता है और जोभी किसे को डाईलेशिस का लाब लेना हो या किसी को ऐसा कोई गरीब बगरा आपके संपरके में हो तो उनको भी उसुचना दे सकता है जिस से वहाँ पर उनको लाब ले सकें तीन मशिन वहाँ पर चल रही है और गुरु सुम्ति विशाल डायलिसिस शंटर जो चन्नहीं में चलता है उन लोगों ने महां से मुश्यने बेजी हैं तो यहां पर उनका सुचारूर्ख से चल रहा है उस सेवा का आप लोग लाव ले सकते हैं कोई भी किसी को सुचना बगरा दे करके लावार्थी उनको बना सकते हैं और इसी संकी तरफ से प्रवर्तक शांती आशी सेवा संकी तरफ से बाल संसकार इसमाठ योजना रखी गई है जिसमें जो बच्चे आ करके सामाई करेंगे एक आशना करेंगे एक गंटे बैड करके माला करेंगे उनके लिए अलग अलग जे परचियां उनको दे रहे हैं और उन परचियों को एक मैने तक वो लेते रहेंगे और एक मैने के बाद इस्टाल लगेगा उसमें अलग अलग मुल्ले की बहुत सी चीज़ें आप रखी जाएंगे और उन परचियों के आधार पर ये बच्चे उस सामान को वो परचियां भरी करके उसके मुल्य का सामान अपने घर ले जा सकते हैं तो ये छोटा सा बच्चा है आरभ जैन इसका तेला है खड़ा हो जा भई तो तेला करना एक आसने का तेला अब ये बच्चे बगरा सब सामाई करते हैं पहले तो भागदोड करते रहते थे जब से योजना शुरू हुई है एक गंठा बैठ करके आराम से ये माला करते हैं और अंदर मनिवद्रमनी महराशाम के साम को आ करके ऐसा माला करते हैं अच्छे-च्छे योगी भी नहीं लेकिन फिर भी बच्चे आते हैं और करते हैं सामाइक भी करते हैं एक आशना भी करते हैं तेला भी किया है तो यह सब कारेकरम में उनकी तरफ से चल रहा है और तो सब कुझे हम बहुत-बहुत मंगल कामनाई सदमामनाई देते हैं और आज के एक आशने भी आशने जिन पच्छान पहले करा देते हैं आज के तेले का बत्या कट रहान सब्सक्राइब करने वालों को संग की सान आगे बढ़ाने वालों को स्विर्मती सिमला किम्तिलाल जी जैन उनका चोंतिसमा आई मिल है चोंतिसमा पैंतिसमा आई मिल है आज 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 का पैंतिसमा आई मिल है आज माश खमने से भी आगे जोहे निकल गए है जैसे चंद्रयान आगे सी आगे निकलता चला जाता है ने अरुगावट को पार करते विए जैसे माश खावन को भी पार करके आख आगे बढ़ गए है तो आपको बहुत-बहुत मंगल काम ना है आज 35 में आपका एक आशना है आइम बिल, 35 में आइम बिल का बच्छा न दिय आज के उपवास का परत्या ख्यान अगर किसी भाई बहने का आज का उपवास हो तो आपका एक आशना है लंबा एक आशना कितना होगे पाइशने कितनी भी तपश्या करो इक आशना करो जात करो पाठ करो उपवास करो, बेले तेले करो, अठाई करो, उसका कोई भी मांग नहीं रखना, ये प्रभु ये मैंने कर लिया, तो ये काम मेरा हो जाए, वो सारा अपुन्य बंडारे की अंदर कथा करना, जो अगले भव के अंदर हमारे काम आ जाए, उसको लेकर को और तो चलने वाले कु अनन्त 14 तक, नहीं तो कम से कम, सम्मस्री तक जितनी भी तपस्रिया करो, निश्काम भामना से करो, बिना स्वार्थ के करो, बिना अपेक्षा से करो, जितना कर सकते हो तेह दिल से करो, वो सारा अमारे बंडारे की अंदर इकथा रहेगा, और जहां पर कुछ नहीं इस्ता आत्मा के साथ वो बैवव, वो सम्रिद्धी उधर को पहुंचेगी, इसलिए बंडारे की अस्टेमी का विशेश रुप से आप लोगों ने ध्यान रखना है, और बाहरतारी को पहला परिशन है, और ये तो आप हमेशा करते रहते हैं, इसलिए ज्यादा पिरन्ना क की जरूरत ने, लेकिन घर में जरूर चर्चा आप लोग करें, और अपने बच्चों को जरूर पूछें, एक बार तो पूछें, उनको भई परिशन हा रहे हैं, क्या कर रहे हो, इसकी तपस्या क्या है, क्या क्या कर रहे हो, इतना बड़े पूछ लेते हैं, टोक लेते हैं उन्नीस तारिक तक ये जे पुरिशन महापरव और संबस्षरी महापरव की आरादना सादना के दिन है और आज का जो जाप है आज का जाप है शिरिसंभवनात भगवान को वन्न नवारं बार शिरिसंभवनात